पर दोड़ करने जा रहे हों यह भी उम्मीद है कि आपका कोई व्यापार होगा यह भी उम्मीद है कि इस त्योहार पर आप बहुत सेलिबरेशन्स करने वाले होंगे रुक जाईए और मेरी एक बात ध्यान से सुनिए क्योंकि यदि ये बात आपने समझ ली तो आज के जैसी समास सेवा आज के जैसी देश सेवा दूसरी बार खरने का मौका नहीं मिलेगा दोस्तों एक युवा होस्टल से अपने दादाजी के पास पहुंचा छुटिया बिताने के लिए वो 57 दिन अपने दादा जी के पास रहा देखा दादा जी रोज निकलते हैं जाते हैं किसी बैंक में बैंक वाले से थोड़ी देर गपी आते हैं पैसे निकाल के लाते हैं पैसे जमा करते हैं पोस्ट आफिस जाते हैं वो कपड़े की दुकान पर जाते हैं कपड़ा खरिते ह सारही दुकानों पर जाते हैं वो छोटे रिक्षे वालों को वालों को उनके साथ बेढ़ के बतीयाते हैं और दिन पर उनका यही सब काम रहता है एंगेज graphane ऐसी कहता है और आदाजी आप दबाधा लेने जाते यो आप बेकरी का समान लेने जाते हो आप सबजी लेने जाते हो सब कुछ online आसकता है सब में डिस्कॉपन भी मिलता है बहुत फाइदा है दादा जी कुछ नहीं कहते हैं दादा जी कहते हैं ठीक है वेटा तुम्हारे और हमारे में फर्क है और तीन-चार दिन बाद अचानक घर पे फोन आता है दादी जी का एक्सिडेंट हो गया है तुरंत हॉस्पिटल पहुंचे और हॉस्पिटल पहुंचते तो देखते हैं दादी जी को लोग बेटा है उसी रोड पर जो मेडिकल शौप है जहां से दवाई लेते हैं वो भी वहीं बेटा है दादा जी उनसे पुछते क्या हुआ बोले अम्मा मंदिर से आ रही थी और रास्ते में एक्सिडेंट हो गया हम लोगों ने सुचा आपको बाद में खबर करते रहेंगे पहले दवा दुगान वाला ये वही कपड़े वाला है बेटा जब मैं रोज छोटी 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 खरीदी करता हूँ मैं रोज नए रिष्टे करता हूँ और बेटा तुमको पता है मैं ये जो छोटी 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 खरीदी करता हूँ ना इनसे इन सब के घर चलते हैं इनकी द आज आपसे कहना चाहता हूं मैं मॉडन हूं मैं खुद एजुकेशन ऑनलाइन प्रबोट करता हूं मैं ऑनलाइन का एंटी नहीं लेकिन आज आपसे बात कहना चाहता हूं वही चीजें ऑनलाइन लीजिए जो आपके शहर में नहीं मिल वही चीजें ऑनलाइन लीजिए जिनक से बाहर निकल जाएंगे उनकी लगजरी में और कुछ हैड हो जाएगा लेकिन ये छोटे-छोटे लोग भूके मर जाएंगे असली देश्चेवा तब भर नहीं होती जब सीमा पर जंग लड़ते हैं असली देश्चेवा तब भी होती है जब आपकी वजह से कोई देश्वा आज आपसे कहना चाहता हूं ये दिवाली लोकल दिवाली मनाई है ये दिवाली हर उस व्यक्ति से खरीद कीजिए जो आपके आसपास है जो पिछले दो साल से कोरोना से परिशान है जिसके घर में दिक्कतों का पहार तुटा हुआ है और तब ये असली देश्चेवा होग आप सब को एडवांस में हैपी दिवाली इसली कह रहा हूँ क्योंकि एक हफ़ते दिवाली को आने में बाकी है और विश्वास किजिए इस अंतिम हफ़ते में हर खरीदी करते वक्त ये सोचना मेरी वज़ा से किसी का घर चलेगा चुक्रिया धन्यवाद थैंक्यो मैं थैयार हूँ, मैं थैयार हूँ, मैं थैयार हूँ, मैं थैयार हूँ